Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. तो हम लोग पॉलिटी कर रहे हैं। पॉलिटी में क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर थर्ड पर पहुँच गए हैं। तो इससे पहले के जो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो पहले उनको देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से हमने सभी क्वेश्चन जो हैं वो किए हैं। चैप्टर वाइज ही चल रहे हैं। आज चैप्टर थर्ड स्थानीय स्वशासन, जिसमें हम पढ़ते हैं पंचायती राज व्यवस्था यानी ग्रामीण स्वशासन को और नगरीय स्वशासन को। तो आज हमारा टॉपिक होगा पंचायती राज व्यवस्था यानी ग्रामीण स्वशासन। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, स्थानीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? स्थानीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? इसका आंसर है उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। अब यहीं पर एक क्वेश्चन जो है वो ये पूछ लिया जाए कि ग्रामीण स्वशासन या पंचायती राज व्यवस्था को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो आपका आंसर होगा उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। और दूसरे यहाँ पूछ लिया जाए कि नगरीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो आंसर होगा चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, तो याद रखना है कि स्थानीय स्वशासन के दो भाग हैं, पंचायती राज व्यवस्था और नगरीय स्वशासन। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, कौटिल्य ने पुर और गोप किसे बताया? कौटिल्य जिन्होंने अर्थशास्त्र लिखा, तो उसमें उन्होंने राजनीतिक प्रशासन को बताया था। तो पुर और गोप उन्होंने किसे बताया? इसका आंसर है नगरीय संस्थाओं को उन्होंने पुर कहा और ग्रामीण संस्थाओं को गोप कहा। प्राचीन काल में दक्षिण भारत में स्थानीय स्वशासन का श्रेय किस वंश को जाता है? प्राचीन काल में स्थानीय स्वशासन का श्रेय किस वंश को जाता है जो दक्षिण भारत में थी? आंसर है चोल वंश। स्थानीय स्वशासन के जनक कौन है? तो इसका आंसर है स्थानीय स्वशासन के जनक हैं लॉर्ड रिपन। देखिए लॉर्ड मेयो जो थे वो स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव लेकर आए थे, लेकिन इस प्रस्ताव को पारित कराने वाले थे लॉर्ड रिपन, रिपन, इसीलिए इनको स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो हमने अभी देखा कि स्थानीय स्वशासन के दो भाग, पंचायती राज व्यवस्था जिसे हम ग्रामीण स्वशासन भी कहते हैं और दूसरा नगरीय। तो यहाँ पंचायती राज व्यवस्था के बारे में पूछा है जो था तिहत्तरवां संविधान संशोधन।
ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो मैंने बार बार इस शब्द का यूज किया है अभी कि ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को हम पंचायती राज व्यवस्था कहते हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी, शिल्पकार या वास्तुकार किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है जो त्रिस्तरीय व्यवस्था लेकर आए पंचायती राज व्यवस्था के अंदर, वो कौन है? B R Mehta. B R Mehta यानी बलवंत राय मेहता। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के किस जिले से त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ या उद्घाटन शुभारंभ या उद्घाटन किया? तो इसका आंसर है नागौर जिला। ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो आंसर है इसका अनुच्छेद 40। और अनुच्छेद 40 जो कि पढ़ते हैं हम राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, तो वहां राज्यों को निर्देश है कि ग्राम पंचायत होगी, ठीक है। तो ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान कहाँ है? अनुच्छेद 40 में। देखिए संविधान के जो अनुच्छेद हैं, अनुसूचियां हैं, कितने भाग हैं, तो ये सभी हम एक अलग से वीडियो में करेंगे जिससे कि आपको परेशानी नहीं होगी। यहाँ पर साथ में करते जाइए कि कौन सा अनुच्छेद किस प्रावधान को बता रहा है, ठीक है, किस अनुसूची में क्या-क्या बात की गई, वो यहाँ पर आप कर लीजिए। उसके बाद अलग से मैं वीडियो बनाऊंगी, वहां पर आपको बहुत इजी वे में आप उनको लर्न कर पाएंगे। तो ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 40 में। पंचायती राज की संरचना कैसी है? कैसी है पंचायती राज व्यवस्था की संरचना? तो एक तो ये लंबवत है, क्योंकि हम ऐसे ट्रायंगल सा बना लेते हैं, त्रिकोण बना लेते हैं, तो वहां हम देखते हैं कि निम्न स्तर पर यानी ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, उसके ऊपर खंड स्तर पर पंचायत समिति है, फिर थर्ड नंबर पर जिला स्तर पर जिला परिषद है। तो ये एक तो त्रिस्तरीय है और दूसरी कैसी है ये लंबवत, क्योंकि हम नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है। तो अगर पूछ लिया जाए कि पंचायती राज में सबसे निम्न स्तर पर कौन सा है, तो ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, और सबसे उच्च स्तर पर कौन सा है, तो वो जिला परिषद है। किस समिति की सिफारिश पर प्रधान व जिला प्रमुख प्रत्यक्ष एक निर्वाचक मंडल, एक निर्वाचन मंडल द्वारा निर्वाचित होना चाहिए? कि जो प्रधान और जिला प्रमुख है वह एक निर्वाचन मंडल द्वारा निर्वाचित होना चाहिए। तो ये किस समिति की सिफारिश की गई थी? तो ये समिति थी सादिक अली समिति, जिन्होंने ये बात कही थी कि जो प्रधान और जिला प्रमुख होता है उसे जो निर्वाचन मंडल द्वारा इसका निर्वाचित निर्वाचन होना चाहिए, लेकिन ये लागू नहीं हुआ।
किस समिति की सिफारिश द्विस्तरीय पंचायती राज के लिए की गई? किस समिति की सिफारिश पर जो आज हम देखते हैं त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, तो उससे पहले किसने की थी सिफारिश कि द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए? तो ये थे अशोक मेहता समिति, ठीक है, इसने कही थी ये बात कि पंचायती राज व्यवस्था के अंदर दो स्तर होने चाहिए, जिला और मंडल, तो ये भी लागू नहीं हुई। किस समिति की सिफारिश पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो लक्ष्मीमल सिंघवी समिति 1986 और पीके थुंगन समिति उन्नीस सौ नवासी, इनकी सिफारिश पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया। पंचायती राज की त्रिस्तरीय संरचना का गठन किसके द्वारा किया गया? अब देखिए यहाँ त्रिस्तरीय का पूछा गया है और इससे पहले हमने देखा कि द्विस्तरीय की बात, इसकी सिफारिश किसने की थी? अशोक मेहता समिति ने। त्रिस्तरीय की बात, इसका गठन जो है वो बी आर समिति, बलवंत राय समिति की सिफारिश पर किया गया। इसीलिए बलवंत राय को ही हम कहते हैं, बलवंत राय मेहता को ही हम कहते हैं भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पकार। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा, अब देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन, पंचायती को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य किस अनुसूची में वर्णित हैं? तो यह वर्णित है ग्यारहवीं अनुसूची में। देखिए संशोधन द्वारा हुआ था ये, संविधान संशोधन द्वारा। तो जो ग्यारहवीं, दस अनुसूचियां थी पहले, तो ग्यारहवीं और बारहवीं दो अनुसूचियां जो है वो बाद में जोड़ी गई, जिसमें हम पढ़ते हैं ग्यारहवीं अनुसूची जिसमें हमने पंचायती राज व्यवस्था को जोड़ा, और बारहवीं अनुसूची में हमने नगरीय स्वशासन को जोड़ा। तो यहाँ पर हमें पूछा था कि तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायती को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य, जिन्हें विषय भी कहते हैं, तो किस अनुसूची में वर्णित है? ग्यारहवीं अनुसूची में। और कितने कार्य हैं? उनतीस, यानी उनतीस विषय। राजस्थान में नगरीय क्षेत्रों में स्थानीय प्रशासन के लिए अधिनियम कब बना? इसका आंसर है राजस्थान नगर पालिका अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में। ग्राम पंचायत की विधायिका कौन होती है? ग्राम पंचायत की विधायिका कौन होती है? तो ये तो हमें पता है कि कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है, क्योंकि पिछली कक्षाओं में ये चीज़ तो हम पढ़ ही चुके हैं। तो यदि आपको नहीं पता है तो आप प्लीज़ जो पहले हमने क्लासेस की हैं वहाँ पर देखिएगा, वहाँ से बेसिक जो है वो क्लियर होते हैं और यहाँ तक आते आते हमें चीज़ें समझ में आने लगती हैं। ग्राम पंचायत की जो विधायिका है वो कौन होती है? ग्राम सभा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, ग्राम सभा का गठन होता है। तो ग्राम सभा का गठन कैसे होता है?
ग्राम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्यों की संख्या, ठीक है, जितने भी पंजीकृत सदस्य हैं उनकी संख्या के द्वारा ग्राम सभा का गठन होता है। तो जो भी ग्राम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्यों की संख्या है उनसे ग्राम सभा का गठन होगा। नेक्स्ट है, ग्राम सभा का सदस्य बनने की योग्यता क्या है? तो इसका आंसर है कि ग्राम पंचायत के समस्त वयस्क नागरिकों को समूहों जिनकी समस्त नागरिकों के समूह जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, यानी जिनको वोट देने का अधिकार हो, जिनका नाम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में हो, अर्थात पंचायत को चुनने वाले लोग ही ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। ग्राम सभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? ग्राम सभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? सरपंच। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था और इसके बाद नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। इसी तरीके से हम करेंगे ताकि हर प्रश्न जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.